हेलो दोस्तों स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल पर आई हम आपके सामने एक और अन्बोक्सिंग लेके आते हैं अभी हमने इससे पहले एक वीडियो बनाई है यूरिका फॉब्स का कार क्लीनर का वह हमने न्यू मंगवाया था तो हमने उसकी अन्बोक्सिंग करके स्क्रिप्शन रिलेटीड हमने बताया आपको उसमें कितना आइटम्स उसमें मिला है हमको और क्या यूज है उसका बेसिक अली ठीक है तो आई यह देखते हैं एक और हमने उससे पहले एक यूरिका फॉब्स का ही हों वैक्यूम क्लीनर बंवाया था जो की एसी करेंट पे है वो डरेट करन्ट पे था जो की हमारा कार प्रोडूस करता है और यह है हमारा जो कि हमारे घर के इलेक्रिक्टिटी भॉर्ड से चलिए टीक यह देखते हैं इसका कितना प्यावर हैं एंड Fitness ए्टर आइटेड और इसको उपन करके देखते हैं के इसके अंदर कितनी प्रे यह दोस्तों इतने हम यह शुरू करते हैं इतने आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर लिजिए सो देट आप लोगों को हमारे निव वीडियो अपडेट्स मिल जाएं टाइमली तो यह देखे दोस्तों यह चुल में की काफी बड़ा है योडिका फॉप्स का है तो हम यहां आइटम निकाल के रखते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं कि क्या क्या आइटम इसमें है यह एक फ्लोर क्लीनर है यह दो होज पाईप है एक चोटा नोजल है इसका एक लोक है बेसिकली यह फिलसे एक होज है और यह इंट दिया हुआ है यह फिलोर यह बेड वगश रचंस्प और यह फिर दिया है इसमें इसमें यह दो आइटम्स और भी है यह कनेक्टर कह सकते हैं कनेक्टर जैसा है और एक यह ब्रश भी है अभी हम इनको जोड़ के लिखाएंगे आपको कि क्या कौन सी चीज कितना काम की है और एक यह यह कनेक्टर है बिसीकर लिख लांग पाइप को लेंधी करने के लिए यह इसका वरंटी काड और मैनल वगयरा होगा तो हम थोड़ा देखते हैं इसमें description और हमें क्या details है यह इसका warranty card है one year warranty का यह आप देख सकते हैं one year warranty card और यह इसका easy clean menu है तो menu में कुछ हम आपको देखके बताते हैं कि यह किस तरीके से operate होगा इसका हम picture भी आपके साथ share कर देंगे यहां पर इन्होंने कुछ customer related information दे रखी है dear customer like यहां पर इसका details है basically यह इसका vacuum cleaner है जो कफी handy है अगर मैं आपको यहां पर दिखाऊं तो यह काफी handy है यह on off switch है इसका यह इसका clean cup होता है जहां पर यह dust clean dust cup जो है इसका इसके अंदर यह उसको open करने के लिए होगा यह देखिए तो हम अभी इसको बंद कर देते हैं ठीक है और यह इसका wire है यह भी around five meter के आसपास होगा तो हम यहां पर आपको details बताते हैं यह देखिए one two यह points दिखाए हुए इन्होंने यह जैसे first point है जो यह यहां पर है यह suction end है ठीक है second point यह है यह इसका dust cup है ठीक है यह इसका shoulder step है यह belt दिया हुए इन्होंने और यहां पर यह belt लगेंगी basically एक point यह दिया हुआ है और एक point यहां दिया हुआ है whole दिया हुआ है जिस पर आप यह belt लगा के shoulder पर हैंक कर सकते है इसको यह on-off बटन दिया हुआ है यह handle है इस तरीके से यह real real filter cover है basically ठीक है और एक नंबर पर housing यह इसको कुछ housing बोलते हैं में भी शायद vacuum के लिए यूज होता हुआ है यहां पर यह पीछे की तरफ जो है यहां से हवा पीछे की तरफ ब्लो करेगा और यहां से यह खीचेगा तो यह दोनों परपस से है basically आप इसको ब्लोवर की तरहें भी काम ले सकते हैं and vacuum cleaner की तरहें भी काम ले सकते हैं मैं पहले एक बार आपको items काउंट करके दाता हूं कितने items हैं इसमें एक हमारा यह एक एक ब्रश एक यह ब्रश है एक यह ब्रश है तो यह होस पाइप तीन यह होस पाइप है यह इसका सक्षन जो पीछे कैप होता है बेसिकली जो ब्लोवर के परपस से होगा यह के बैल्ट है दो होस पाइप दिये हुआ है और एक यह फ्लोर के लिए है तो टोटल आइटम्स अगर मैं काउंट करूं वन टू थी फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन तैन इलेवन ट्वल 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 आइटम्स हैं दोस्तों तो आइए अब मैं आपको वन वन करके यह जॉइंट करके आपको बताता हूं कि कौन सा पाइप किस तरीके से यूज होगा प्रेश या यहां पर इसमें दिर मेंशन भी किया फिकर वन में तो हम यह इमेज कर देंगे आपके साथ यह इस तारीके से यूज के लिए पताा है इनोंapolis तो सेकेड फिगर में इन्हों ने दिया वो यह ब्लोवर के लिए पाइप जो दिया हुआ है बिसीकली आप यह यहां पे अटेच करेंगे आगर आप यहां पे आपको कोई भी चीजच करना हो इसमें तो आप यह अटेच कर सकते हैं यह आटेच करना हो आपको यह देखें दोस्तो आटेच कर सकते हैं हैला है यह देखें दोतों इस तरीके से एठेच हो जाता है इसके और कप्स भी दिया हूँगे यह इस तरीके से यहां पर और न है यह पाइप्स तो रहीं लें। करने के परपस से यह आप इस तरीके से कच्छ कर सकते हो बेसिंट यह देखे हैं यह कि City यहां पर देखे दोस्तों इस तरीके से एड हो जाएगा सक्षन कप है बेसिकली यह क्लीन करने के लिए है आपकी ब्रश है आपका कुशन्स वगेरा बेडशीट्स वगेरा या फिर गद्दे वगेरा हुए या सोफा सेट हुआ आपको कोई भी चीज क्लीन करनी है तो यह ब् और अब इसका थोड़ा पीछे का हम ओपन करके दिखाते हैं किस तरीके से यूटिलाइज होगा बेसिकली इसको हम चला के भी दिखाएंगे आपको यह इसका पीछे का पार्ट है जो जब हमें ब्लोवर की तरह इसको काम लेना है तो यह काम नहीं आएगा तो अब आपको यह हटाना पड़ीगा यह इस तरीके से यूटिलाइज होगा और यह इस तरीके से यहां पर सेट हो जाएगा और यह सक्षन गप अब काम आएगा यह ब्लोवर काम आएगा यह ब्लोवर के लिए है छोटे वाला पतले वाला नोजल जो है यह नोजल जो पतले वाला है यह ब्लोवर के लिए है यह हम इस तरीके से यूज कर पाएंगे तो हम अभी इसका प्रेशर भी दिखाएंगे ले आप cleaning परबस से ये भी यूटिलाइज कर सकते हैं इसको मैं आपको जॉइंट करके दिखाता हूं लाइक देखे दोस्तों कि क्याओ अभी हम इसको और जॉइंट करके दिखाते हैं ये देखे दोस्तों कि यह हमने इस तरीके से कैप कर लिया है और तो यहां पे आप देख सकते हैं लिचे फर्ष के क्लीन करने के परपस से और यह इस तरीके से इरुटिलाइज होता है तो अलमोस हमने सभी चीजों का आपको करके दिखाया है यह सभी चीजों का यूज कैसे होता है यह ब्लोवर किस तरीके से काम करेगा तो अभी हम इसको चला के दिखाते हैं इसके अंदर पावर कितनी है और यह किस तरीके से चीजों को खैच पाएगा तो अभी हम इसको चला के दिखाते हैं आपको तो यह देखिए दोस्तो हमने इसको पावर कनेक्ट कर दिया है और यह इसका सक्षन कप है बेसिकली यह देखिए हमने लास्ट टाइं यूज कि यह था थोड़ा सा इसमें कच्रा जमा है अब यह एक रबर कप दिया हुए बेसि अब हम इसको एज़िटीज बंद कर देते हैं यह निचे लॉक सिस्टम है थोड़ा सा और इसको उपर लॉक करने के परपस से यह बटन दिया हुए ओपन करने के लिए तो इसको यह हमने बंद कर दिया है अभी हम इसको चला के दिखाते हैं सो देट आपको पता चले कि यह कितना ब्लो कर पता है कि आप लोगों को पता चल रहा हुगा इसकी बॉइस का मैं कोई चीज लेकर देखता हूं यहां पर कि कितना घीज़िता हुए इसमें तो यहां पे कुछ मेभी शायद इसका मेंशन हो कितने वाटेज का है सक्षन एंड ब्लोवर यहां पर लिखा है यहां पर लिखा है देखिए दोस्तों यह इसका वेट है 1.8 kg और मोटर का जो पावर है वो 800 वाट का है तो काफी हैवी मोटर है यह सक्षन प्रेशर है इसका 160 cm of WC 16 kPa डेमेंशन भी मेंशन है यहां पर 25 x 12.5 x 17.5 and voltage लिखा है 230 voltage AC and noise level भी लिखा है 83 dB 83 से कम होगा basically lower than 83 dB ठीक है तो यहां पर यह इसका जो maximum retail price लिखा है 3,299 रुपीज का मार्की लिखा है मार्केट में आपको यह इतने तक का मिल जाएगा हमने यह online discount पर मंगवाया था तो यह हमको around 2600 रुपीज के आसपास पढ़ा था तो 2600 में इस से अच्छा मुझे नहीं मिला तो मैंने फिर यही ओर किया था अभी के लिए इतना ही दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आप लोगों का और हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो शेर जरूर कीजिए और अपना प्यार दिखाईए रहें अखिए अच्छी तरीके से आपके लिए न्यू न्यू वीडियो लाते रहें धन्यावाद वास्तों